की ब्रेकिंग न्यूज पहुँचा रहे बड़ी खबर देखिए सिरसा से किसान नेता राकेश टिकैत का बयान। बड़ी खबर पहुँचा रहे किसान नेता राकेश टिकैत का बयान। दिल्ली बॉर्डर के आंदोलन को शिफ्ट करना चाहती है सरकार। राकेश टिकैत ने कहा कि दिल्ली बॉर्डर के आंदोलन को शिफ्ट करना चाहती है सरकार, किसी भी सूरत में दिल्ली बॉर्डर से नहीं हटेंगे किसान। कंपनियाँ सरकार को चला रही हैं। किसान नेता न चुनाव लड़ेंगे न समर्थन देंगे। बड़ी बात राकेश टिकैत की तरफ से। किसान नेता न चुनाव लड़ेंगे न समर्थन देंगे। महँगाई को लेकर भी टिकैत ने सरकार को घेरा। कमेटी करेगी किसानों की रिहाई पर आईजी से बात। सिरसा से बड़ी खबर तस्वीरों के साथ पहुँचा रहे हैं। किसान नेता राकेश टिकैत का बयान आया है। दिल्ली बॉर्डर के आंदोलन को शिफ्ट करना चाहती है सरकार, ऐसा कहना है राकेश टिकैत का। किसी भी सूरत में दिल्ली बॉर्डर से नहीं हटेंगे किसान। किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा कि दिल्ली बॉर्डर से किसान आंदोलन को सरकार शिफ्ट करना चाहती है, लेकिन दिल्ली की सीमाएँ किसान खाली नहीं करेंगे, किसी भी सूरत में नहीं हटेंगे। एक और बड़ी बात, बड़ा बयान दिया है। बड़ी बात करते हुए राकेश टिकैत ने कि किसान नेता न चुनाव लड़ेंगे न समर्थन देंगे। अमित तिवारी हमारे संवाददाता सीधे जुड़े हैं ज्यादा जानकारी के साथ। फिलहाल वहाँ क्या चहल पहल है आ, किसानों के रोष प्रदर्शन को लेकर? आईजी से बातचीत शुरू हुई क्या अमित?
जी बिल्कुल अनामिका, अगर बात करें तो राकेश टिकैत सिरसा पहुँचे और उन्होंने पहले किसानों को संबोधित किया, उसके बाद मीडिया से मुखातिब मुखातिब हुए। उन्होंने कहा कि kisan andolan को सरकार दरअसल दिल्ली की बजाय डबवाली बॉर्डर पर शिफ्ट करना चाहती है, लेकिन सरकार की ये योजना सफल होने वाली नहीं है। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार जो है वो कंपनियाँ चला रही है, ना कि एक पार्टी चला रही है। अगर पार्टी चलाती तो किसानों के साथ बातचीत जो है वो जरूर होती, इसीलिए आंदोलन लंबा खींचा है और लगातार आंदोलन जारी रहेगा। और आप देख सकते हैं अभी भी मैं सिरसा के जो लघु सचिवालय का मुख्य द्वार है ये मैं यहाँ मौजूद हूँ और इसमें पूरी तरह से पुलिस चौकस है। दरअसल जो किसानों ने आ, जो एक आह्वान किया था एसपी कार्यालय के घेराव का, पाँच किसानों की रिहाई का एक मुद्दा था, साथ साथ जो देशद्रोह की धाराएँ लगाई गई उनको हटाने की बात थी, तो तमाम मुद्दों को लेकर जो आज किसानों की ओर से आह्वान किया गया था एसपी कार्यालय को घेरने का, उसी को लेकर आरएएफ और यहाँ देख सकते हैं अभी भी जो है पुलिस के जवान जो पूरी तरह से तैनात यहाँ दिखाई दे रहे हैं। और अंदर जो बैठक चल रही है, आईजी हिसार रेंज के यहाँ पहुँचे हैं और उनके साथ राकेश टिकैत समेत 20 किसान जो प्रतिनिधि हैं वे यहाँ पहुँचे हैं और ये बैठक लगातार अंदर चल रही है। अभी बैठक में क्या बातें निकल कर आती हैं वो देखने वाली बात होगी, उन पर नजर रहेगी। फिलहाल जो राकेश टिकैत का यही कहना था कि वे मुख्य रूप से जो मुद्दे हैं वे जरूर इस बैठक में रखे जाएँगे, अगर उन पर सहमति बनती है। प्रशासन ने उन्हें न्योता दिया है, वे पहुँचे हैं, आईजी के साथ बैठक है, 20 प्रतिनिधि बैठे हैं और उस बैठक के अंदर अगर उनकी बातें मान ली जाती है उसके बाद जो है फिर ये घेराव जो कार्यक्रम है इसको टाला जाएगा।
अन्यथा यह आंदोलन यूं ही जारी रहेगा। और एक बात और आपको मैं बता दूं कि यही भी कहना है कि जो जो ये हमला हुआ, गाड़ी पर पथराव हुआ, ये उसमें किसान नहीं, कोई शरारती तत्व थे, लेकिन फिलहाल जो है पूरी भीषण गर्मी है और सूरज तप रहा है, ऊपर से आंदोलन में पुलिस भी तप रही है, प्रशासन भी तप रहा है।
हम्म।
लगातार पुलिस के जवान जो है वो यहाँ लघु सचिवालय के सामने अपना डेरा डाले हुए हैं ताकि किसान जो है वो यहाँ उनका घेराव न कर सके। अनामिका, मैं कहना चाहूंगा कि अभी भी जो बैठक चल रही है और तकरीबन उसमें एक घंटा लगने की उम्मीद है, जल्दी से बातचीत होने वाली नहीं है। जी अनामिका।
इस भीषण गर्मी की तपिश में वो किसान भी तप रहे थे जो यहाँ रोष प्रदर्शन कर रहे थे। राकेश टिकैत के नेतृत्व में कुल मिलाकर 20 लोग इस वक्त आईजी के साथ बातचीत कर रहे हैं। आप अंदाजा लगा रहे हैं कि लगभग एक घंटे या उससे भी ज्यादा ये बैठक चल सकती है। क्या रहेगा वो बैठक के बाद ही पता चलेगा, लेकिन वो किसान कहाँ गए जो यहाँ पर अभी रोष प्रदर्शन कर रहे थे? क्या वो इंतजार कर रहे हैं अपने नेता का?
जी मैं आपको बता दूं अनामिका कि इस समय हम मौजूद हैं, यह लघु सचिवालय का मुख्य द्वार है, ये प्रवेश द्वार है और इसके ठीक सामने जो है वो भगत सिंह स्टेडियम है। वहीं दरअसल आंदोलनकारी किसान वहां मौजूद है, उनका जमावड़ा वहीं लगा हुआ है और वहीं वे अपनी अभी भी बैठक चला रहे हैं।
वहीं के लिए अमित, वहीं के लिए सवाल पूछा था कि वहां पर अभी भी तस्वीरें पहले जैसी ही हैं जो विरोध प्रदर्शन वो कर रहे थे, हमने देखा था धक्का मुक्की भी हो रही थी, बैरिकेड्स हटाने की भी कोशिश हो रही थी।
जैसे ही किसान नेता वहां से मीटिंग के बाद पहुंचेंगे।
वहीं के लिए सवाल था कि अगर अंदर अभी बैठक चल रही है तो वहां स्थिति शांत है या वहां अभी पर भी वो रोष, अभी भी वो रोष प्रदर्शन वहां पर अभी चल रहा है, या किसान इंतजार कर रहे हैं कि राकेश टिकैत निकल कर आए, बीस सदस्यीय इनका प्रतिनिधिमंडल बाहर आए और पता चले कि पांच किसानों को ये लोग छोड़ रहे हैं या नहीं छोड़ रहे।
अनामिका, दरअसल जो तस्वीरें आई थी पहले वो बैरिकेटिंग रास्ते की थी, बाल भवन के आगे की थी।
जी।
वहां से बैरिकेटिंग हटाते हुए किसान जो है वो शहीद भगत सिंह स्टेडियम में पहुंच गए और वहां बैठक अब भी उनकी चल रही है।
हम्म।
उनके नेता वैसे ही उन्हें संबोधित कर रहे हैं और अंदर बैठक चल रही है। वो जैसे भी आएंगे उसके बाद अपना डिसीजन सुनाएंगे, उसके बाद अगली रणनीति तय होगी। फिलहाल उनकी भी बैठक चल रही है और इधर से किसानों की भी अपनी जो सभा है वो भी जारी है। जी अनामिका।
ठीक है, इस सभा पर थोड़ा फोकस कर लेते हैं। राकेश टिकैत जो इस वक्त अभी बैठक में है या फिर प्रहलाद सिंह भारूखेड़ा, इससे पहली दफा जब मैं पिछली दफा आपसे जुड़ी थी तब आप उनसे बात कर रहे थे। इनके अलावा और कौन कौन किसान नेता हैं जो किसानों की सभा को इस वक्त संबोधित कर रहे हैं? क्या बातें वहां रखी जा रही हैं? आगे की स्ट्रेटेजी को लेकर अगला स्टैंड, अगर पांच किसान जो गिरफ्तार हुए हैं उन्हें पुलिस नहीं छोड़ती है तो अगला स्टैंड क्या बता रहे हैं कि क्या हो सकता है?
जी, निश्चित रूप से इस बैठक के शुरू होने से पहले ही राकेश टिकैत से भी हमारी बात हुई थी, प्रहलाद सिंह भारूखेड़ा भी से भी बातचीत, उनका यही कहना था कि अगर जो पुलिस ने उनकी दोनों मांगे नहीं मानी तो वे अपना जो है आंदोलन जारी रखेंगे और किसान के जो घेराव कार्यक्रम था एसपी ऑफिस का, उस पर उनका फिर फोकस हो जाएगा। फिलहाल बैठक पर नजर है कि उसमें क्या निर्णय रहता है। फिलहाल अंदर बैठक जारी है और उसमें राकेश टिकैत के साथ साथ प्रहलाद सिंह भारूखेड़ा, जो मनदीप नथावन और जो बलदेव सिंह और भी बाहर से कई नेता आए हुए हैं, वे इस बैठक में मौजूद हैं।
हम्म।
बीस की संख्या में यह किसान अंदर मौजूद हैं और आईजी, डीसी और एसपी के साथ साथ अन्य भी अधिकारी वहां मौजूद हैं। जी अनामिका।
ठीक है, आपने दो मांगों का जिक्र किया, जो दर्शक अभी अभी हमारे साथ जुड़े हैं उन्हें बताएं जरा कि पुलिस के आगे कौन सी दो मांगे हैं। एक समझ में आ रहा है इस बातचीत को सुनते हुए, देखते हुए तस्वीरों को कि पांच किसानों को जिसको आपने गिरफ्तार किया है उनको आप छोड़ दीजिए। दूसरी मांग कौन सी पुलिस से?
एक तो मांग यही थी कि पांच किसानों को जो रिहा कर दिया, दूसरा जो देशद्रोह की धाराएं उन पर लगाई है वो एक धारा भी हटाई जाए। तो इस प्रकार से उनकी ये मांगे अभी तक मुख्य रूप से यही है। और बात अगर की जाए तो पिछले रविवार को रणवीर गंगवा है डिप्टी स्पीकर, वे यहां पहुंचे थे, उनकी गाड़ी पर पथराव हुआ था। उसके बाद जो है यह मुकदमा दर्ज किया गया। करीब सौ किसानों का नाम है, उनमें प्रहलाद सिंह भारूखेड़ा के साथ साथ सौ किसान उसमें उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। इसके अलावा एक पुलिसकर्मी की शिकायत पर भी एक अन्य मामला दर्ज हुआ है। तो देखने वाली बात होगी तमाम इन मुकदमों को लेकर क्या रणनीति रहती है। हालांकि टोहाना में भी और हिसार में भी देखा है कि प्रशासन के साथ सहमति बनने के बाद आंदोलन टाल दिया गया था। फिलहाल यह आंदोलन अभी यूं इसी तरह से ही अगर जारी रहेगा अगर मांगे नहीं मानी जाती। जी अनामिका।
ठीक है, आप लघु सचिवालय के बाहर इस वक्त खड़े हैं, आपने दिखाया वहां जवानों की तैनाती है, बैरिकेड्स लगाए गए हैं वहां पर और भारी संख्या में वहां पर पुलिस अमला मौजूद है। भगत सिंह स्टेडियम में भी जवानों की ऐसी ही उपस्थिति है?
जी बिल्कुल, अगर बात करें तो इतनी संख्या में उपस्थिति नहीं है क्योंकि घेराव का जो कार्यक्रम था वो एसपी कार्यालय का था, तो ऐसे में पैरामिलिट्री फोर्सेस भी प्रशासन ने एहतियातन पहले से ही तैनात कर दी थी। अगर बात करें इस मुख्य द्वार के साथ साथ ही आगे जाके डीसी ऑफिस की और जो कैंप, उनका कैंप कार्यालय है वहां से भी रास्ता निकलता है, उस पर भी बैरिकेटिंग और इसके अलावा कोर्ट कॉम्प्लेक्स है उसमें भी रास्ता है, उसकी भी बैरिकेटिंग है। तमाम पुलिसकर्मी यहां भी मौजूद हैं और बीच चौराहों पर भी बैरिकेटिंग की गई थी जिन्हें किसान तोड़ते हुए अंदर घुस आए और शहीद भगत सिंह स्टेडियम तक पहुंचने में कामयाब हो गए। तो कई जगह पुलिस का जमावड़ा था, यहां जमावड़ा कुछ इसलिए ज्यादा है, बैरिकेटिंग मजबूती से की गई है, डटी हुई है महिला पुलिसकर्मी भी यहां तैनात थी रही है सुबह से ही। तो उनका यही था कि एसपी कार्यालय का घेराव होगा, उसे किसी प्रकार से रोका जाए, किसान भीतर न प्रवेश कर सके। कंटीली तार भी लगाई गई और बैरिकेटिंग भी लगाई गई। थ्री लेयर सिक्योरिटी यहां की गई थी और इसके अलावा ड्रोन से भी नजर रखने की बात एसपी की ओर से कही गई थी, सीसीटीवी कैमरों से भी नजर रखी जाएगी। तमाम जो उपाय करने थे पुलिस ने अपनी ओर से यहां किए हैं।
बिल्कुल, और वो उपाय यहाँ पर बहुत सशक्त तरीके से दिख भी रहे हैं, आपके जरिए हम दर्शकों तक पहुंचा पा रहे हैं।
जी अनामिका,
अमित, और जिन पांच किसानों को अरेस्ट किया है, गिरफ्त में लिया, हिरासत में लिया है पुलिस ने, उनके खिलाफ दो दो एफआईआर दर्ज हैं, गंभीर आरोप हैं। पुलिस अपना काम कर रही है। जो इस पूरे तीन कृषि कानूनों पर जो बवाल मचा है, इस पूरे आंदोलन के तहत तीसरा पक्ष है। सरकार से मांग है, मांगने वाले किसान है, तीसरा पक्ष पुलिस है कि कहीं कुछ अप्रिय हुआ तो पुलिस ने एक्शन लिया है, शिकायत के बाद एक्शन लिया है। पुलिस को अपना काम नहीं करने दिया जा रहा और इस तरह से अगर विरोध प्रदर्शन यहाँ पर हुआ है, किसान कह रहे हैं कि वो हम नहीं थे, वो कोई और थे, तो ये किस आधार पर वो कह रहे हैं कि जिसने पुलिस पर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की वो कोई और लोग थे, जिसने रणबीर सिंह गंगवा की गाड़ी पर हमला किया वो कोई और लोग थे? कोई सबूत भी पेश कर रहे होंगे?
अभी तक ऐसा अनामिका कोई सबूत तो नहीं पेश किया गया है। हालांकि बात उनकी ओर से लगातार यही की जाती है कि आंदोलन उनका शांतिपूर्ण चल रहा है और रणवीर गंगवा भी उस दिन बीजेपी की बैठक में पहुंचे थे, तो ऐसे में उस समय भी उनका आंदोलन जो उनके काले झंडे दिखाने का कार्यक्रम था, लेकिन पहले से ही पुलिस जवानों ने काफी किसानों को अपनी हिरासत में लिया, उससे किसान उग्र हुए। लेकिन वो ये भी कहते हैं कि उस पथराव में उनके लोग शामिल नहीं थे। हालांकि अभी पुलिस की जांच चल रही है, तमाम जो फुटेज पुलिस के पास है उन्हें खंगाला जा रहा है, चिन्हित किया जा रहा है और जो पहचान हुई है पुलिस का यही दावा है कि उसके आधार पर पांच किसान गिरफ्तार हुए हैं। तो देखने वाली बात होगी कि यहाँ आज की बैठक में उन किसानों को रिहा किया जाता है या पुलिस के पास ठोस सबूत है जिसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी या किसानों के दबाव में कोई और निर्णय लिया जाएगा।
बिल्कुल, ये चीज बैठक के बाद निकलकर बाहर जरूर सामने आएगी, लेकिन अगर पुलिस अगर पुलिस जांच में आगे बढ़ रही है और कह रही है कि हम जांच कर रहे हैं, तो जांच होने देना चाहिए। दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। आंदोलन अपनी जगह है, मांगे मा, मनवाना और मांगे सामने रखना और मांगे मानना ये दो अलग बातें हैं। लेकिन पुलिसिया तंत्र, आप लगातार किसान आंदोलन पर हमें अपडेट कर रहे हैं, हर एक खबर आपसे होकर वहां से हम तक पहुंच रही है। अमित, ये इस प्रदेश और देश की विडंबना ही है क्या कि आज जवान और किसान उस भूमि पर जो जय जवान जय किसान के लिए जाना जाता है, वहां आमने सामने है।
जी निश्चित रूप से यह एक बड़ा संकट है, बड़ी विडंबना की बात है कि किसान और जवान आमने सामने हैं। पुलिसकर्मी की शिकायत पर 100 किसानों के खिलाफ मुकदमा दर्ज होता है, पुलिसकर्मी गाड़ी से कुचलने की बात कहता है, पथराव की बात कहता है, तो तमाम तरह की ये बातें हैं जो भिड़ंत दिखाते हैं जवान और किसान की। तो ये निश्चित रूप से एक बड़ी शोचनीय स्थिति है और इसके लिए किसान आंदोलन के अगुवा हैं उन्हें भी इस बात को देखना चाहिए कि शांतिपूर्ण आंदोलन चलाया जाए। लेकिन अब यह अशांति फैल रही है, हिसार के मामले में देखें और टोहाना के मामले में देखें, साथ साथ सिरसा के मामले में देखें, तो कुछ न कुछ ये अशांति आ रही है। इसको रोकने की जो कोशिश है वो किसानों के आंदोलन के जो अगुवा लोग हैं उन्हें करनी चाहिए, अन्यथा यह आंदोलन जो है वो तनावपूर्ण रहेगा। भीषण गर्मी में जिस प्रकार की गर्मी है, अभी इस समय उस तरह से सियासी गर्मी भी उठ रही है। आरोप लगते हैं कि इस आंदोलन को चलाने वाले विपक्षी नेता है शामिल, लेकिन अब तक किसान जो है इस आरोपों को नकारते रहते हैं और यह
अच्छा, अभी अभी एक एक बड़ी खबर आई थी अमित, राकेश टिकैत कह रहे थे, शायद सरकार को जवाब दे रहे थे। अनिल विज साहब भी लगातार हमलावर रहे हैं और बीजेपी के तमाम जो नेता हैं वो लगातार कह रहे हैं कि ये सियासी लोग हैं, सियासी चेहरे हैं, राजनीतिक मंशा साधने के लिए बैठे हैं, ये किसान नहीं है बल्कि किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर चलाना चाह रहे हैं, किसानों के नाम पर होने वाला आंदोलन है। ऐसी मोटी मोटी बड़ी बड़ी बातें लच्छेदार हमने सुनी है जो kisan andolan पर किसानों पर आरोप लगे हैं। क्या इसी का जवाब दिया राकेश टिकैत ने आज ये कह के कि ना हम चुनाव लड़ेंगे ना किसी को समर्थन देंगे? बड़ी बात कह दी है। बैठक पर आ जाएंगे क्योंकि बैठक चल रही है, वहां से क्या छनकर बाहर आएगा वो बाद में ही पता चलने वाला है। तो इस बड़ी खबर पर ही अपडेट ले लेते हैं आपसे।
जी बिल्कुल अनामिका, Haryana News की ओर से यह सवाल राकेश टिकैत के सामने रखा गया था कि इस क्या किसान संयुक्त मोर्चा कोई चुनावी गतिविधि में भाग लेगा, अपने उम्मीदवार उतारेगा, तो इस बात को उन्होंने स्पष्ट किया कि कोई जो चुनावी राजनीति में हिस्सा लेने का भी उनका कोई ऐसा मन नहीं है और वे आंदोलनकारी हैं, आंदोलन से चल रहे हैं, आंदोलन ही चलाएंगे। फिलहाल उनकी मांगे जो है तीन कृषि कानूनों को थी, लेकिन अब बीच बीच में ये चीजें जुड़ती जाती हैं, लड़ाई झगड़ों के मामले आ जाते हैं, देशद्रोह की धाराएं जुड़ जाती हैं, तो ऐसे में एक स्थिति तनावपूर्ण बन जाती है। उनका यही कहना है कि फिलहाल चुनाव की तरफ वो कोई उनका रुझान नहीं है, कोई रुख नहीं है, ना ही कोई निर्णय हुआ है। फिलहाल उनका जो अटैक है, उनका आरोप है वो केंद्र सरकार पर है। और साथ साथ अगर बात करें उनके मंच पे बोलने की, उनके संबोधन की, तो उन्होंने एक बात जरूर उठाई कि राज्य सरकार के जो नेता है, गृह मंत्री और मुख्यमंत्री की, उन्होंने आरोप लगाया कि उनके बीच भी मतभेद है, तो इनसे कोई सीधे रूप में टकराव नहीं है, टकराव केंद्र सरकार से है। सरकार उनकी बात मान लेती है तो आंदोलन भी नहीं चलेगा। ये ऐसी बातें उन्होंने राकेश टिकैत ने आज मंच से भी कही हैं। जी अनामिका।
बहुत शुक्रिया अमित इस तमाम जानकारी के लिए। हालांकि बैठक पर आप नजर बनाए हुए हैं, ऐसे ही नजर बनाए रखिए, अपडेट के लिए लौट कर आते रहेंगे। और।